क्रिस्मस आने वाली है तो केक बनाना तो बनता है तो आज मैं आप सभी के साथ चेयर करूँगे एगले क्रिस्मस स्पेशल फ्रूट के सबसे पहले हम एक बरतल लेंगे और इसमें डालेंगे एक कटोरी ओरेंज जूस यहां मैंने रेडिमेड ओरेंज जूस का यूज किया है आप इसकी जगा फ्रेश ओरेंज का भी जूस ले सकते हैं और अब हम इसमें डालेंगे दस से बारा बारी कटे हुए चेरी एक चौथाई कप बारी कटे हुए आलमन डालेंगे एक चौथाई कप बारी कटे हुए काजू डालेंगे एक चौथाई कप सभी कलर के मिक्स किये हुए टूटी फ्रूटी डालेंगे एक चौथाई कप किस्मिश डालेंगे यहां मैंने किस्मिश को अच्छे से धो के वाश कर लिया है इन सभी इंग्रेडियंट को डाल कर हम इसे अच्छे से चमच्छे औरेंज जूस में मिक्स कर लेंगे और इसे ढख कर एक घंटे के अलिए सोख होने देंगे जूस में भीगो देंगे जिससे औरेंज जूस ड्राइ फ्रूट को अंदर तक अच्छे से सोख लेगा और चलिए अब हम दूसरी तरफ एक कड़ाई लेंगे गैस अन करेंगे और कड़ाई को हाई फ्लेम पे गरम होने देंगे और अब हम इसमें एक कटोरी चीनी डालेंगे चीनी डालकर गैस का फ्लेम मेडियम कर लेंगे और मेडियम फ्लेम पे हम इसे चलाते हुए चीनी को कैरमलाइस कर लेंगे या मेल्ट कर लेंगे और चीनी को हम इस तरीके से कंटिन्यू चलाते रहेंगे जिससे एक चीनी जलेगी नहीं और ये देखिए चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है हमें इसमें पानी का यूज बिलकुल नहीं करना है चीनी को हमें करमलाइस करना है अगर हम इसमें पानी डालेंगे तो चीनी का चासनी बन जाएगा जिससे चीनी तले में लगे ना और आप देख सकते हैं चीनी को पकाते हुए 3-4 मिनट और हो गया है और चीनी हमारी बहुत अच्छी तेरे से केरमलाईज हो गई है और इसका कलर भी चेंज हो गया है और चलिए अब हम इसमें पानी डालेंगे यहां मैंने इसमें एक कटोरी पानी डाला है पानी डाल करके हम इसे चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और इसके कुकिंग प्रोसेस को हम यहीं रोक देंगे और अब हम इसमें और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे ज दूद यहां मैंने नॉर्मल रूम टेंपरेचर पे लिया है और सेम कटोरी से ही हाफ कटोरी कुकिंग ओयल डालेंगे और इन सभी को हम विक्सर से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसमें एक चमच वनीला एसिंस डालेंगे यहां मैंने वनीला एसिंस का यूज़ के आप इसकी जगा चमच से भी इसे मिक्स कर सकते हैं और यह देखे यहां मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें दो कटोरी मैदा डालेंगे यहां मैंने मैदे को अच्छे से छान लिया है आप भी केक बनाते समय मैदा को छान के यूज़ करें जिससे आपके भी केक soft और spongey बनेंगे और अब हम इसमें तीन चमच milk powder डालेंगे यहां मैंने milk powder का यूज किया आप इसकी जगा मलाई का भी यूज कर सकते हैं और अगर आपके पास milk powder ना हो तो आप इसकी जगा दूद का ही यूज करें और आप देख सकते हैं यहां मैंने तीन चमच मिल्क पौडर इसमें डाल दिया है और अब हम इसमें एक चमच बेकिंग पौडर डालेंगे एक चोथाई चमच नमक डालेंगे और इसमें आधा चमच खाने वाला सोडा या मीठा सोडा डालेंगे सारे ingredient डाल कर हम इसे चम्मश से हलके हाथों से एक ही direction में mix करेंगे केक बनाते समय आप जब भी इसे mix करें तो एक ही direction में mix करें जिससे केक हमारा बिल्कुल perfect बनता है और ये अच्छी तरह sit होता है नहीं तो आपका केक बिगड सकता है आप इसे cut और fold method से भी इसे इस तरीके से mix कर सकते हैं और ये देखे यहां मैंने इसे हलके हातों से एक ही direction में cake के batter को अच्छे से mix कर लिया है और ये देखे काफी ये थिक हो गया है और अब हम इसमे orange juice में soak के हुए dry fruit डालेंगे और साथ में orange juice भी डालेंगे और आप देख सकते हैं dry fruit orange juice को काफी अच्छी तरह इसके से soak कर लिया है यहां मैंने इसे एक घंटे के लिए रखा था आप इसे overnight या 3-4 घंटे के लिए भी भीगो सकते हैं और अब हम इसे हलके हाथों से चलाते हुए orange juice को भी एक ही direction में बैटर में अच्छी से mix कर लेंगे और यह देखे बैटर हमारा काफी अच्छी तरीके से mix हो गया है और orange juice के साथ बैटर में डाला हुआ baking soda और baking powder भी active हो गया है और यह देखे बैटर हमारे काफी fluffy हो गया है और आप देख सकते हैं बैटर perfect हमारा बन के तयार हो गया है और अब हम cake बनाने के लिए इस तरीके से एक cake टीन लेंगे और इसके उपर butter paper डालेंगे और यहां मैंने butter paper के उपर पहले से ही थोड़ा सा oil लगा कर इसे अच्छे से grease कर लिया है और अब हम इसे cake टीन में इस तरीके से डाल करके इसे हाथ से दबाते हुए अच्छे से set कर लेंगे और यह देखिए यहां मैंने इसे set कर लिया है और अब हम इसमे cake के batter को डालेंगे बैटर डाल कर हम इसे एक से दो बार इस तरीके से tap कर लेंगे जिससे इसका extra air निकल जाएगा और अब हम Christmas fruit cake के उपर थोड़े से dry fruit डालेंगे और यह देखिए यहां मैंने cherry को इस तरीके से cut कर लिया है इसके उपर cherry कटे हुए काजू, almond सारे dry fruit डाल करके हम इसे अच्छे से decorate कर देंगे और आप देख सकते हैं cake को यहां मैंने अच्छे से dry fruit से decorate कर दिया है और cake बनाने के लिए यहां मैंने cooker को medium flame पे पहले से ही गरम होने के लिए रख दिया था और यह देखिए cooker हमारा काफी अच्छी तरीके से गरम हो गया है हम इसके अंदर एक plate डालेंगे जिससी cake हमारा जलेगा नहीं और अब हम इसके उपर cake बनाने के लिए batter डालेंगे और आप देख सकते हैं यहां मैंने cake बनाने के लिए batter को cooker के अंदर अच्छे से sit कर दिया है और अब हम इसके पर ढखकन लगाएंगे गैस का flame medium कर देंगे और cooker की whistle निकाल लेंगे और अब हम इसे 30 से 35 मिनट के लिए bake होने देंगे 35 मिनट हो गया है cake को हम check कर लेंगे चेक करने के लिए हम इस तरीके से एक clean चाकू या knife लेंगे और इसे center में डाल कर हम इसे निकाल लेंगे और यह देखे चाकू हमारा बिल्कुल clean निकला इसका मतलब है कि cake हमारा अच्छे से bake हो गया है और gas का flame off कर देंगे और अब हम इसे थंडा होने देंगे cake को हम cooker में से निकाल लेंगे और यह देखे यहां मैंने इसे अच्छे से निकाल लिया है cake अभी काफी गरम है तो यह easily तूट सकता है हम इसे 3-4 घंटे के लिए थंडा होने देंगे और इसके बाद cake को हम easily तीन में से unmold कर लेंगे और cake हमारा बाहर निकलाएगा और यह देखे cake थंडा हो गया है यहां मैंने इसे निकाल लिया है और इसे plate में serve कर लिया है और चली अब मैं आपको इसे cut करके दिखाती हूँ cake हमारा अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा soft और spongy बना है इस तरीके से आप cake बनाएगे तो घर में बच्चे हो या बड़े सबी को बहुत पसंद आएगा और आप देख सकते हैं cake हमारा अंदर से भी बिल्कुली soft और spongy बना है तो आप भी अपने घर पे इस तरीके से आसान वीधी में easily fruit cake बना सकते हैं तो बजार से महगे fruit cake खरीदने की वज़ा आप इस तरीके से घर पे बनाएगे और अगर आपको मेरी recipe अच्छी और helpful लगी हो तो मेरी वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और अधिक से अधिक शेयर करें और इस Christmas आप इस cake को घर पे जरूर बनाए और अपना experience मेरे साथ जरूर शेयर करें मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नए recipe में झाल